हेलो डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? बहुत बहुत बधाई उन बच्चों को जिनका अभी ट्वेल्थ का रिजल्ट आ गया है और एंजॉय कर रहे हैं बच्चे। अब स्कूल से हमारा माइंड कंप्लीट हो गया है और कहीं ना कहीं अब अपॉर्चुनिटी और करियर की तरफ हमारा माइंड जा रहा है। तो बच्चों, आप लोग जिनका ट्वेल्थ के अब रिजल्ट आ गया है उनको सबसे पहले बहुत बहुत बधाई। मैं CA Sanjay Kumar Goyal, director and faculty member of Excel Educational Institute, जहां पर हम लोग कॉमर्स से रिलेटेड पूरे सब्जेक्ट कराते हैं। Specially we are in the chartered accountancy course और काफ़ी बढ़िया हम लोग काम कर रहे हैं। हमारी टीम बहुत अच्छा काम कर रही है। काफ़ी सारे एक्सपीरियंस चार्टर्ड अकाउंटेंट हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हम लोग बहुत बढ़िया रिजल्ट दे रहे हैं। तो इस वीडियो का पर्पस ये है कि आप लोगों को एक जनरल गाइडलाइन देना सीए के बारे में, और अगर आप लोग आज सीए के बारे में सोच रहे हैं तो किस तरीके से आपको इसको प्रोसीड करना चाहिए, इसकी गाइड करना। और, और डिटेल के लिए ये वीडियो छोटा रहने वाला है, इसमें बहुत ज़्यादा मैं बात नहीं करूंगा, लेकिन इसमें अगर और जानकारी आप चाहते हैं तो ज़रूर डिस्क्रिप्शन में कुछ और रिलेवेंट वीडियो मैं डाल दूंगा हमारे। इस वीडियो को ज़रूर अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि और किस तरीके का वीडियो आपको चाहिए, तो इससे हम लोगों को भी समझ में आता है कि कैसे किस तरीके के आपको गाइडलाइंस की ज़रूरत है। तो ओके, शुरू करते हैं। इस वीडियो में मैं क्या बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि सीए के कोर्स की अपॉर्चुनिटी क्या है, क्योंकि हम जो भी कोर्स ज्वाइन करते हैं ना उसके सबसे पहले अपॉर्चुनिटी हमको देख लेनी चाहिए। इंडियन अपॉर्चुनिटी क्या है, फॉरेन अपॉर्चुनिटी क्या है, इंडिया में किस तरीके से हम काम कर सकते हैं, जॉब कहाँ मिलेगी, जॉब कैसे मिलेगी, प्रैक्टिस में क्या कोई एरिया है, क्या हम बिजनेस कर सकते हैं। कई सारे ऐसे सवाल मन में हमारे ट्वेल्थ के बाद उठते रहते हैं, उनके मैं एक ब्रीफ आंसर दूंगा। फिर जो इंटरेस्टेड रहेंगे वो और रिसर्च कर सकते हैं। जरूर कमेंट में बताइए और किस एरिया में वीडियो चाहिए, हम जरूर बना के डालेंगे। ओके फ्रेंड, तो चलिए शुरू करते हैं। बधाई के साथ आगे मैं चलता हूं। पहले ca course के बारे में मैं आपको बता दूं कि जो चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स है, ये जो कोर्स है ये ऑर्गेनाइज करती है, एग्जाम ऑर्गेनाइज करती है the institute of chartered accountant of India, जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है, और इस इंस्टीट्यूट को बनाया गया पार्लियामेंट के लॉ के द्वारा। और ये जो एग्जाम मैं आपको बता दूं कि इस एग्जाम में हमको बहुत ज़्यादा कोई एक्सपेंस भी नहीं रहता, लेकिन अपॉर्चुनिटी भर भर के यहाँ पर है, बहुत सारा नॉलेज आपका बढ़ जाता है। इसकी अपॉर्चुनिटी के बारे में अगर और मैं बात करूं तो चार्टर्ड अकाउंटेंसी अगर आप दो तीन ब्रॉड एरिया में बात करें तो जो जॉब के एरिया में भी काफ़ी डिमांड है, बैंकिंग सेक्टर में, इंश्योरेंस सेक्टर में, इवन जो कंपनीज है उन वहाँ पर बहुत ज़्यादा डिमांड है। अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट चाहे तो अपनी ओन प्रैक्टिस भी कर सकता है, खुद की सलाहकार बन सकता है। अच्छा, प्रैक्टिस में भी कई सारी फील्ड है, टैक्सेशन की फील्ड है, टैक्सेशन में भी इनकम टैक्स फील्ड है, जीएसटी है, ऑडिट है, मैनेजमेंट कंसल्टेंसी है, ऐसे कई सारी फील्ड है।
प्रोजेक्ट फाइनेंस की फील्ड है। इस तरीके से काफ़ी सारी फील्ड है। इवन कई बार हमने देखा है कि चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स करने के बाद बिजनेस में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं, क्योंकि उनको काफ़ी सारा आइडिया हो जाता है आर्टिकलशिप पीरियड में। तो चार्टर्ड अकाउंटेंसी का वास्ट फील्ड है, इसके बारे में काफ़ी डिटेल वीडियो मैंने बनाया है, इसको डिस्क्रिप्शन में मैं ज़रूर डालूंगा, आप चेक कीजिएगा। और कोई एरिया आपको लगता है छूट गया हमसे तो ज़रूर आप कमेंट में डालिए, हम आपको ज़रूर बताएंगे। और इस कोर्स के बारे में थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर गाइड करूंगा किस तरीके से ज्वाइन करना है, और अभी जो बच्चे ट्वेल्थ जिनका रिजल्ट आ गया उनको क्या प्लान करना चाहिए और इसमें रिसर्च करना चाहिए, तो मैं इसमें ज़रूर बताता हूँ। अभी जो बच्चे निकले हैं ना, उनके लिए सीए जस्ट आगे मई 2022 में to twenty twenty two, twenty twenty two जो है 2022 मई में एग्जाम हेल्ड करने वाली है। तो आज ही आप अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होता है, लेकिन रजिस्ट्रेशन में कोई भी समस्या है तो आप हमारे आ, या, जो यहाँ पर हम नंबर दे देंगे उस नंबर पे आप बात करके आप असिस्टेंस ले सकते हैं कि किस तरीके से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया जाए। हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इसका सलाह देंगे कि किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन कराना है। अगर आप CA-Foundation के लिए रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो आपको मई 2022 में होने वाली एग्जाम देने मिलेगी। और ये एग्जाम कोई एक सिटी में या दिल्ली में ली जाती है ऐसा नहीं है, ये across the India, even India के बाहर भी कई सारे सेंटर वहां पर एग्जाम ली जाती है, एक ही टाइम पे एक ही एग्जाम होती है। और सीए के कोर्स के लिए सबसे पहला पड़ाव होता है CA-Foundation. CA-Foundation की अगर मैं थोड़ी सी बात करूं तो CA-Foundation का जो कोर्स है उसमें चार सब्जेक्ट होते हैं, जिसमें लगभग लगभग समझ लीजिए कि काफ़ी सारा, अगर कॉमर्स के बच्चे हैं आप तो काफ़ी सारा पढ़ के आए रहते हैं, उसी को और थोड़ा एग्जाम पैटर्न में हम काम करते हैं। कुछ एक आध सब्जेक्ट आपके नए रहते हैं, जैसे लॉ आपको नया इसमें पढ़ना है और कुछ कुछ एरिया आपको यहाँ नया पढ़ना पड़ता है। इकोनॉमिक्स आप पढ़ के आते हैं, अकाउंटिंग आप काफ़ी सारे पढ़ के आते हैं कुछ चैप्टर्स को छोड़कर, तो काफ़ी सारा हेल्प मिलता है हमको इलेवन ट्वेल्व का। तो मई एग्जाम है, मई निकलने के बाद, मई 22 एग्जाम निकलने के बाद आपको अगला पड़ाव जो है वो सीए इंटर है, जिसमें आठ पेपर होते हैं, और फिर सीए फाइनल जिसमें आठ पेपर होते हैं। Then you will be eligible to become chartered accountant. तो अभी आपको मैं CA-Foundation की अगर बात करूं तो CA-Foundation आपको मई 2022 में एग्जाम देने मिलेगा अगर आप अभी रजिस्ट्रेशन कराते हैं। और अगर किसी का रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी जुलाई, एक जुलाई मतलब जून तक मान लेते हैं, वहां तक हो गया है, तो फिर वो एग्जाम अभी नवंबर में होने वाले एग्जाम भी दे सकते हैं। उसके लिए आप हमसे बात कर सकते हैं। उसके बाद मैं बात करता हूं, थोड़ा सा मैं इस कोर्स के बारे में हमारे फीचर्स की बात करता हूं। तो मैं आपको बता दूं कि we as a institute, institute मतलब Excel Educational Institute जो है, हम लोग काफ़ी सारे रैंकर्स निकाल चुके हैं। All India rank institute publish करती है, इसमें including all India first rank भी हमारे दो दो तीन तीन बार आ चुके हैं, all India second rank, third rank, fourth rank, ऐसा करके हमने ऑल इंडिया रैंकर्स जो है हमारे पास एक डेढ़ सौ रैंक से भी ज़्यादा बच्चे रैंक में निकाल चुके हैं। ये पूरा कमाल है बच्चों की मेहनत और हमारी डेडिकेटेड टीम का, जिसमें पूरे फैकल्टीज खुद चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, काफ़ी साल से पढ़ा रहे हैं, क्वालिफाइड हैं, कुछ सब्जेक्ट लिए इंजीनियर्स हैं और काफ़ी अच्छी हमारी काउंसलिंग की टीम है। आप उन काउंसलिंग की टीम की भी मदद ले सकते हैं कि हमको और कैसा प्रोसीड करना है। तो हमने काफ़ी सारे रैंकर्स यहाँ पर दिए हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट रहता है। अमूमन हमारा जो ऑल इंडिया परसेंटेज जो रिजल्ट आता है उससे डेढ़ से दो गुना तक भी हम लोगों का रिजल्ट आता है, मतलब ऑल इंडिया एवरेज जितने परसेंटेज निकलते हैं। ये पूरी की पूरी कमाल है बच्चों की मेहनत का और हमारी फैकल्टी जो डेडिकेटेड टीम है। और मैं आपको ज़रूर से कुछ फीचर्स बताना चाहूँगा अपनी एकेडमी के। देखिए, एक तो फेस टू फेस क्लास भी होती है हमारे यहाँ, ऑनलाइन क्लास भी होती है। फेस टू फेस में जो भी गवर्नमेंट गाइडलाइन के हिसाब से हम चलते हैं। और मैं आपको फीचर्स बताता हूँ कि हम लोग जो है ना सब्जेक्ट को बहुत थॉरो नॉलेज देते हैं, बहुत डिटेल स्टडी कराते हैं, रिवीजन कराते रहते हैं समय समय पर, डाउट क्लियरिंग सेशन लेते हैं हर क्लास के पहले और हर क्लास के बाद। क्लास के पहले हम बच्चों से कल क्या पढ़ा है उसके बारे में बातचीत करते हैं, जज करते हैं ताकि बच्चा अलर्ट रहे। जैसे ही क्लास खत्म होती है तो पंद्रह मिनट का डाउट सेशन रहता है जो टीचर से इंटरेक्ट करते हैं उसमें। और हर वीक हम टेस्ट लेते रहते हैं ताकि बच्चों को, एक्चुअली हमारा मानना देखिए क्या है, हमारा मानना है कि जिस दिन जैसे सीए के कोर्स लोग टफ मानते हैं या कुछ लोग फेल हो जाते हैं, तो हम बच्चों को शुरू से सिखाते हैं कि भैया अगर कोई बच्चा सीए के एग्जाम में या किसी भी एग्जाम में जिस दिन फेल होता है, एक्चुअली उस दिन फेल नहीं होता, वो जिस दिन रिजल्ट आता है उस दिन फेल नहीं होता, उस दिन उसको पता लगता है। मेरी बात समझना, जिस दिन रिजल्ट आता है उस दिन बच्चा फेल नहीं हो रहा है, उस दिन उसको केवल पता लगा है। फेल तो वो किश्तों में हो रहा है, धीरे धीरे हो रहा है। अगर बच्चे को तुरंत जज कर लिया जाए, तुरंत डिटेक्ट कर लिया जाए, टेस्ट के थ्रू डिटेक्ट होते हैं, क्योंकि अगर वो शुरू से ही अच्छा परफॉर्म करते रहेगा या उसमें कमी अगर शुरू से हम ध्यान देते रहेंगे तो रिजल्ट नहीं बिगड़ता, ध्यान रखो दोस्तों। और जिन लोगों को लगता है सीए का कोर्स टफ है, बिल्कुल गलत है। सीए का जो कोर्स है ना, वो केवल आपका डेडिकेशन मांगता है, सिस्टमेटिक डेडिकेशन मांगता है। इसमें हम काफ़ी मदद करते हैं बच्चों की। तो देखिए फीचर्स में एक हो गया हम लोगों का कि हम लोग थॉरो स्टडी कराते हैं, बहुत डिटेल स्टडी कराते हैं। इस तरीके के हम मटेरियल देते हैं कि एग्जाम में नए क्वेश्चंस मिलते नहीं हैं या फिर सेम कॉन्सेप्ट के ही क्वेश्चन कुछ नए फिगर्स के साथ आते हैं, मिलते हैं। काफ़ी एक्सपीरियंस हो गया इस चीज़ का हम लोगों को। डाउट क्लियरेंस, पर्सनल फैकल्टीज को पर्सनल नंबर रहते हैं, बच्चों के पास फैकल्टीज के पर्सनल नंबर रहते हैं, उनको एक टाइम अलॉट करते हैं, उस टाइम पे वो फैकल्टी से बात कर सकते हैं। वीकली टेस्ट तो मैंने आपको बताया ही। साथ में जब कोर्स कंप्लीट हो जाता है तो हम कई सारे मॉक टेस्ट लेते हैं। मॉक टेस्ट मतलब सेम एग्जाम एनवायरनमेंट में बच्चों के हम एग्जाम लेते हैं ताकि उनको एग्जाम का फियर खत्म हो जाए। आप देखिएगा, हमने देखा है कि बच्चे जो है ना परफॉर्म अच्छा करते हैं लेकिन एग्जाम में परफॉर्म नहीं कर पाते, एग्जाम के प्रेशर में आ जाते हैं। तो एग्जाम का प्रेशर और फियर दूर करने के लिए हम काफ़ी सारे टेस्ट लेते हैं। मतलब हमको तो बच्चे बोलते हैं कि सर एग्जाम जब हम गए थे तो हमको लग रहा था कि टेस्ट ही दे रहे हैं, क्योंकि हमारी आदत है ऐसी देने की। तो ये काफ़ी हम हाँ इस बच्चों का ध्यान रखते हैं। तो ऐसे कई सारे फीचर्स हैं जो हम लोग बच्चों को प्रोवाइड करते हैं। अलग अलग फील्ड के एक्सपर्ट को भी कई बार हम क्लास में बुलाते हैं, जिन हम उनकी ग्रूमिंग करते हैं, पर्सनल गाइडेंस पे ध्यान देते हैं कि किस बच्चे का कौन सा कौन सा एरिया उसका वीक है, उस एरिया पे कुछ अलग तरीके से हम उस पर बताते हैं। तो ऐसा पर्सनल गाइडेंस देते हैं। तो ये हम लोगों के फीचर्स हैं।
और सी के कोर्स के बारे में मैंने बताया। तो इस वीडियो बनाने का, इस शॉर्ट वीडियो बनाने का एक ही पर्पज़ है कि आप ये समझें कि अच्छा हाँ, एक चीज़ बात मैं ज़रूर बोलूँगा, जिस भी फील्ड में जाना है उस फील्ड में सक्सेस का एक छोटा सा मंत्र है, अर्ली फाइनलाइजेशन। आप जिस फील्ड में जा रहे हैं अगर उसको जितने जल्दी फाइनलाइज करेंगे, आपको जिस भी फील्ड में जाना है तो उससे आपको समय ज़्यादा मिलेगा। जैसे अगर आज मैं CA-Foundation की बात करूं तो उसका एग्जाम कब आना है, मई 2022 में, और आज हम बैठे हैं अगस्त में। तो अगस्त में अगर हमने डिसाइड कर लिया, अगस्त में हमने डिसाइड कर लिया तो हमारे पास समय कितना मिल जाएगा, बहुत अच्छी हम तैयारी कर पाएंगे, रिवीजन कर पाएंगे, टेस्ट दे पाएंगे, मॉक टेस्ट दे पाएंगे, तो श्योर शॉट वो एग्जाम निकलती है। तो इस मई 22 को टारगेट करते हुए हम लोग एक डेमो क्लास भी ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। अगर आप फेस टू फेस आना चाहते हैं या लाइव भी अटेंड करना चाहते हैं, Youtube में अटेंड करना चाहते हैं तो आप अटेंड कर सकते हैं। और अगर हमारे डेमो क्लास को आप जूम के थ्रू, इंटरेक्टिव सेशन के थ्रू अटेंड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक हम फॉर्म डाल देंगे, उस फॉर्म को फिलअप करके आप लाइव अटेंड कर सकते हैं हमारे डेमो क्लास को। उसका भी हम फैसिलिटी यहाँ पर दे रहे हैं। Youtube में अटेंड करना चाहते हैं या फिर फेस टू फेस एकेडमी में आना चाहते हैं, मोस्ट welcome, आके अटेंड कीजिए, हमसे बात कीजिए और कहाँ कहाँ डाउट है। तो हम 5 तारीख को इसका, 5 अगस्त 2021 को अभी हम इसका लेने वाले हैं एक डेमोन्स्ट्रेशन क्लासेस, जिसमें काफ़ी सारी बातें होगी। न केवल हम अपने पढ़ाने के तरीके को बताएंगे, हमारे फीचर्स बताएंगे, बल्कि हम CA के बारे में अपॉर्चुनिटीज या आपके मन में और कोई क्वेरी आ रही है वो भी हम बताएंगे। और इस वीडियो में ज़रूर मैं कोशिश करूंगा कई सारे Videos और डालने की, आप इस पर अच्छे रिसर्च कीजिए और एक साउंड और कॉन्क्रीट डिसीजन लीजिए। हम लोगों का मानना है कि एक साउंड, कॉन्क्रीट और अर्ली डिसीजन आपको आगे बढ़ाता है। ओके फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में इतना ही। ज़रूर लाइक कीजिएगा वीडियो को, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा, फ्रेंड्स की लॉबी में कोर्स को ज्वाइन कीजिए। फ्रेंड्स की लॉबी में कोर्स को ज्वाइन करने से क्या होता है, आपस में एक फेयर कंपटीशन क्रिएट होता है और उसका काफ़ी फायदा हमको मिलता है। और कमेंट में ज़रूर ज़रूर बताइएगा कि और किस तरीके का वीडियो आपको चाहिए, मैं ज़रूर उसके लिए टाइम निकालूंगा और इस पर काम करूंगा। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। And last but not the least, all the best for your result. आप बहुत बढ़िया परफॉर्म किए होंगे और अगर कुछ कमी भी रह गई हो तो कोई बात नहीं, अब उसको आगे आपके प्रोफेशनल कोर्स में मौके मिलेंगे। और CA में अगर आप आते हैं तो मोस्ट welcome और बहुत बहुत आप लोगों को all the best for this course. ये इंस्टीट्यूट welcome करती है हमारे इंस्टीट्यूट आपको, और ज़रूर आइए और सक्सेस कीजिए और अपना करियर बनाइए। ओके फ्रेंड्स।